हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। अब पेपर टाइम है, अब ये तो मुझे नहीं कहना है कि पढ़ाई करो दिन भर, ठीक है, आप पढ़ाई कर रहे होंगे। बात है मिस्टेक कौन सी कर रहे होंगे जिससे आपके नंबर कम हो सकते हैं, जितना आपने एक्सपेक्ट किया होगा उतने नंबर आपको शायद ना मिले। जैसे प्री बोर्ड में भी हुआ होगा कि आप पढ़ के बहुत कुछ गए लेकिन नंबर नहीं आए। क्यों नहीं आए? तो हो सकता है कुछ पॉइंट आपके यहाँ पे कवर हो जाए जो आपको रियलाइजेशन हो जाए कि हाँ यार ऐसा था मेरा प्री बोर्ड में, यार ऐसा हुआ था मेरे साथ। तो देखते हैं क्या है। पहला पॉइंट है कि no need to do more books. इसका मतलब यही है कि होता ही है कि हम लोग बहुत सारी बुक्स फॉलो करते हैं। कोई कहता है हम ये बुक लगा रहे हैं, कोई कह रहा है हम ये बुक लगा रहे हैं। आपको लगता है यार मैंने बुक नहीं लगाई है, अब मेरा क्या होगा। देखो डरने की जरूरत नहीं है। तुमने अगर ज्यादा पढ़ाई नहीं भी की है, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, मैं एक केस ले लेता हूं, आपने ज्यादा पढ़ाई नहीं करी है, आपने अपनी एनसीईआरटी की है, ठीक है, एनसी के अलावा, एनसीईआरटी के अलावा आपने पीवाईक्यू कर ली है, ठीक है, आप सैंपल पेपर करो, तुमने कोई एक्स्ट्रा बुक नहीं लगाई है तो डीमोटिवेट मत हो। कई बार बच्चे सोचते हैं यार वो बच्चा तो यार वो बुक लगा ले रहा है, उसने वो भी बुक लगाई है, मैंने तो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो होता यह कि सारा गेम जो होता है वो पांच दस परसेंट का होता है। हंड्रेड में नाइनटी, एट्टी, नाइनटी नंबर्स आ जाते हैं अगर आपने पीवाईक्यू और एनसीईआरटी ये सब किया है, ठीक है। जो ये डिफरेंट डिफरेंस रहता है, बहुत सारी ये बुक ये बुक, वो पांच छह परसेंट का गेम होता है, ठीक है। जरूरी नहीं उससे क्वेश्चन आए, कई बार पेपर इतना सिंपल आता है कि आप एनसीईआरटी पढ़ के जाते हो तब भी ठीक ठाक नंबर आ जाते हैं। तो आप लोग इतना परेशान मत हो। अब देखो, अब ये तो सीधी सी बात है, हर चीज सिचुएशन के अकॉर्डिंग चलती है। अब मैं आपसे कह दूं ये बुक लगा लो, तो वैसे भी आप नहीं लगा सकते। तो कई बार तो हम फालतू में कंफ्यूजन होती है, मैं हम सोचते हैं क्या मैं ये बुक लगा लूं, अरे भैया पॉसिबल नहीं है। प्रैक्टिकली सोचो, क्या तुम्हारे पास टाइम इतना है कि तुम बुक्स लगा लोगे? नहीं लगा सकते, टाइम ही नहीं है तुम्हारे पास, ठीक है, तो क्यों सोचना, ठीक है। और इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है। इंपॉर्टेंट में क्या, अपना एनसीईआरटी करो, अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओ, सैंपल पेपर करो, यही चीजें फॉलो करो। लास्ट मोमेंट पे यही किया जाता है, सबको यही करना है। तो भैया ज्यादा ज्यादा बुक्स के चक्कर में मत पड़ना लास्ट मोमेंट पे, और नहीं तो आप नंबर खराब कर लोगे ज्यादा ज्यादा क्वेश्चन लगाने के चक्कर में, ठीक है, उससे कुछ नहीं होने वाला। सेकंड पॉइंट रिवीजन। ये कहीं ना कहीं फर्स्ट पॉइंट को कनेक्ट करता है कि आपको ज्यादा बुक्स पे, ज्यादा क्वेश्चंस पे फोकस नहीं करना है, जो कर लिया है उसको रिवाइज जरूर करना है। आप क्या सोचते हो कि आपने एक बार कोई क्वेश्चन कर लिया, अब आप पेपर में कर ले जाओगे? नहीं कर पाओगे। कम से कम दो से तीन बार रिवीजन जरूरी होता है किसी भी चीज का, दो से तीन बार, ठीक है। अगर आप रिवीजन नहीं कर रहे हो तो आप पेपर में अप्लाई नहीं कर पाओगे। जो क्वेश्चंस आपको आते होंगे वो भी आप नहीं कर पा रहे होगे, तो भी तो लॉस है। अगर तो तुमने देखा होगा सीबीएसई के पेपर में चॉइसेस होती हैं और लिखा रहता है एक क्वेश्चन ये और एक क्वेश्चन ये है। मान लो ये क्वेश्चन हार्ड है, हो सकता है ये वाला क्वेश्चन इजी हो, तो भैया तुम पेपर को जब देखते हो तो तुम्हें लगता है, कोई मान लो तुम्हें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवा रहा है, मैं तुम्हें एग्जांपल समझाता हूं, तो तुम सोचोगे अच्छा इतना हार्ड पेपर में आ गया था, तो यार तुम्हें पता है कि और का भी तो ऑप्शन हो सकता है उस क्वेश्चन में और में एक इजी क्वेश्चन हो, तो तुम तो ये करके आओगे ना पेपर में, कौन सा तुम्हें दोनों क्वेश्चन करने हैं। अगर मैं सेपरेट लेवल पे आपको हार्ड क्वेश्चंस करवाऊं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की फॉर एग्जांपल, आप तो डर जाओगे और यार इतना हार्ड आ गया तब तो मैं कर नहीं पाऊंगा। तो यार आपको पता है हो सकता है उस हार्ड क्वेश्चन में एक और का ऑप्शन हो, जो दूसरा वाला पार्ट आपके लिए आसान हो वो आप कर लो। तो इसलिए आपको इतना पैनिक सिचुएशन क्रिएट नहीं करनी है, आपको रिवीजन करना जरूरी है। अगर रिवीजन करोगे तो रिकॉल कर पाओगे और जो क्वेश्चन डायरेक्ट वाले होंगे उनको आप तुरंत कर पाओगे, हो सकता है वो इजी क्वेश्चन हो। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो इसलिए आप रिवाइज जरूर करें पेपर में, रिवीजन स्ट्रेटजी आपकी मस्ट होती है हर चीज का। जैसे आपको मान लो किसी पेपर में चार दिन का गैप है तो रिवीजन स्ट्रेटजी होगी, वो मैं बताऊंगा फिफ्थ पॉइंट में बताऊंगा वो सारी चीज। तो आपको रिवीजन जरूर करना है, इस बात को ध्यान रखें। नेक्स्ट है हार्ड क्वेश्चंस एंड टाइम पे नहीं करना है। अब होता क्या है, अच्छा ये पॉइंट लेकिन दो कैटेगरी में है। अगर आपने पहले से बहुत अच्छे से पढ़ाई करी है, शुरुआत से आप डे वन से आप पढ़ाई कर रहे हो बढ़िया से, तो ठीक है, आपने यानी कि रिवीजन भी करा होगा आपने सब कुछ, तो आप ट्राई कर सकते हो। लेकिन अगर आपने अभी तक एनसीईआरटी भी आपकी हवा में, आप अभी एनसीईआरटी में भी फंसे पड़े हो, तो भैया एंड टाइम में हार्ड क्वेश्चन अवॉइड करने। हार्ड क्वेश्चन से मतलब है जो इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब कोई बुक कोई लेके आगे बच्चा, ए तूने ये क्वेश्चन कर लिया क्या, तूने ये क्वेश्चन कर लिया क्या, ऐसा आया ऐसा, ऐसे फालतू के जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस नहीं है, मतलब मैं सीधा बोलूं वो आपको नहीं करना है। एंड टाइम में आपको अगर आपने ज्यादा पढ़ाई नहीं करी है तो भैया एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जरूर करने हैं, ठीक है। एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जो हैं वो आपको जरूर करने हैं। अगर आप class 10th में और class 12th में, तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूं। class 10th वाले मैथ्स की बात कर रहा हूं, अगर आप मुझे जानते हैं तो मैं मैथ्स पढ़ाता हूं, मेरे दो चैनल और हैं, एक टेंथ का एक ट्वेल्थ का, तो वहां पे आपको बहुत सारा पढ़ने का कंटेंट मिल जाएगा। बाकी मैं प्लेलिस्ट डाल दूंगा तो आपको खुद ही दिख जाएंगे चैनल्स। तो class 10th के हो चाहे class 12th के, मैं expected questions pin comment section में डाल दूंगा, एक पिन भी कर दूंगा, ऐसे कर लूंगा, ठीक है, देख लेंगे, और डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। तो भैया वो करो, हार्ड क्वेश्चंस की जरूरत एंड टाइम पे नहीं है जिन बच्चों ने अभी तक पढ़ाई ज्यादा नहीं करी है, तो इस बात का ध्यान रखें, नहीं तो पता है बहुत दिक्कत होती है, ये सब छोटी छोटी बातें होती हैं, पता भी होती है फिर भी हम लोग फॉलो नहीं करते, ठीक है। नेक्स्ट है पेपर के गैप्स में प्लानिंग कैसी होनी चाहिए। जैसे मैं मैथ्स की बात कर लूं, ऐसी आप सब में फॉलो कर सकते हो। जैसे फोर से फाइव डेज का गैप है मतलब मैथ्स के पेपर में, ठीक है, चाहे आप class 10th के हो चाहे class 12th के हो, तो यार आपको ये करना चाहिए कि मान लो आपके पास ये एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, चार दिन मान लेते हैं, आधा दिन वो हमने हटा दिया, वो आप रिवीजन इन सब में, मतलब रिवीजन क्या मतलब फॉर्मूले रिवाइज वाइज करने में कर दोगे। आपको ये रखना चाहिए कि एक दो तीन, इन तीन दिन में आपको अपना सिलेबस जो है, जो भी जितनी भी चीजें करनी वो उसमें कंप्लीट कर लेनी चाहिए। फोर्थ डे में आपको रिवीजन करना चाहिए, ठीक है। मतलब आपको क्या है कि वन टू थ्री इन तीन दिन में जितना भी रिवीजन या बोलूं जो तुमने एनसीईआरटी की होगी, जो तुमने पीवाईक्यूज करे, वो सब केस बेस्ड क्वेश्चन सब कुछ इन तीन दिन में हो जाने चाहिए, जिससे कि लास्ट डे में मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन रिवाइज हो जाएं। कि आपको ज्यादा मतलब यहां पे ध्यान ये रखना है, जो भी चीजें करनी, मान लो आपने पहले दिन मान लो आपने एमसीक्यू प्रैक्टिस कर ली, सेकेंड डे में आपने अपनी एनसीईआरटी कंप्लीट कर ली, फिर आपने पीवाईक्यूज कर ली, सब कुछ कर लिया, तो लास्ट डे में सिर्फ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, ठीक है, जिससे कि भाई जो तुमने पढ़ा है वो सब रिवाइज भी तो करना है। अब आपने रिवाइज करा नहीं, बस पढ़ के चले गए, अब आपने लगा आपने बहुत कुछ पढ़ाई कर ली और बाद में जाके आपने देखा आपने तो पेपर में जो क्वेश्चन, अरे यार ये तो पढ़ा था यार, आपने बहुत बार देखा होगा, अरे यार ये क्वेश्चन तो किया यार, याद नहीं आ रहा है। ये क्यों होता है? क्योंकि रिवीजन अच्छे से नहीं होता है। तो भाई जो भी आपको गैप मिला जिस भी सब्जेक्ट में, आप अपना ये देख लो, अगर पेपर में गैप ठीक ठाक है, चार पांच दिन का भी है, तो लास्ट डे आप उसमें रिवीजन में रखिए, यानी जितने भी क्वेश्चन आपने रिवाइज करे, और मैंने हमेशा बोला है कि भाई हार्ड कॉपी होनी चाहिए, हार्ड नहीं है चलो सॉफ्ट में भी टिक क्रॉस करके रखो, जो क्वेश्चन तुम्हें बिल्कुल नहीं आया इसको क्रॉस कर लो या डबल सर्कल कर लो, जैसा भी तुम्हें सही लगे, जो तुम्हें आता है इसको टिक कर लो, ठीक है, जो थोड़ा देखना पड़ा सॉल्यूशन उसका डबल टिक कर लो, मतलब कुछ सिंबल्स बना लो, और जिससे कि चौथे दिन आप जल्दी जल्दी रिवाइज कर पाओ, फटाफट रिवाइज हो जाए हो पाए आपका, ठीक है। तो इस तरीके से आप कुछ स्ट्रेटजी फॉलो करोगे तो बढ़िया रहने वाला है। लास्ट पॉइंट है, कुछ लोग ना पढ़ते टाइम गाना सुनते हैं, हालांकि ये पॉइंट पेपर टाइम में तो बहुत कम बच्चे करते होंगे, कोई मतलब रेयर ही होगा कोई ऐसा करता हो, करता हो भैया मत करना, कुछ भी पेपर में नहीं आएगा याद तुम्हें, गाना ही तुम्हें याद आ रहा होगा कि अच्छा ठीक है, <laughs> समझ रहे हो, क्लियर है। तो इस बात का ध्यान रखना कि भाई पढ़ते टाइम तुम्हें लग रहा हो चलो गाने भी सुन लें, एंटरटेनमेंट, बोर हो गए, बारह बारह घंटे पढ़ रहे हैं, चलो थोड़ा गाना सुन लेते हैं, गाना सुनते सुनते सैंपल पेपर सॉल्व करते हैं। भैया तुम भाई ब्रेन को गाना सुना रहे हो, ठीक है, तो तुम्हें कोई कॉन्सेप्ट याद आएगा? तुम तो देख देख के सॉल्यूशन तो देख लोगे, अच्छा ये ऐसे हो रहा है, ये ऐसे हो रहा है, दिमाग में कुछ नहीं जाएगा भैया। इस टाइम पेपर टाइम बीस पच्चीस दिन मूवी गाना आना सब क्रॉस, कुछ नहीं सुनना है, ठीक है। अगर आपके पास टाइम थोड़ा बच रहा है, आप परेशान हो गए पढ़ पढ़ के, ठीक है, बाहर जाओ थोड़ा वॉक करके आ जाओ, ऐसा कर लो। फालतू अच्छा कुछ लोग ऐसे भी करेंगे, चलो यार बारह घंटे पढ़ लिए, दस घंटे पढ़ लिए, अब रील्स देख लेते हैं, रील्स देखते थे दो घंटे बर्बाद कर दिए, दो घंटे तो ठीक है, माइंड में कितना नेगेटिव चीजें चली गई होंगी वो तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। तो ये बिल्कुल अभी इस टाइम अवॉइड करना है, रील्स देखना, गाने सुनना, ये सब थोड़े दिन के लिए छोड़ दो। बीस पच्चीस दिन में तुम्हारे पेपर खत्म हो जाएंगे, फिर आराम से सुनते रहना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इन बातों का ध्यान रखें। बाकी मैं टेंथ और ट्वेल्थ की जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की सीरीज है वो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बाकी आप दो चैनल और हैं, उनको सब्सक्राइब कर सकते हो। class 10th वाले बच्चे चार लाख के आसपास सब्सक्राइबर होने वाले हैं, आप लोग इस चैनल को भी ज्वाइन करें, ठीक है। class 12 वाले इस वाले चैनल को ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी class 10th वाले बच्चे ऐप को डाउनलोड कर लें, टेंथ ट्वेल्थ के बच्चे, तो टेंथ क्लास के बच्चे हैं उनको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के फुल वीडियो सॉल्यूशन के साथ फ्री ऑफ कॉस्ट में अवेलेबल है। class 12th वाले बच्चे भी देख सकते हैं, उनके लिए भी काफी कुछ चीजें हैं फ्री स्टडी मटेरियल में, जैसे सीबीएसई का सैंपल पेपर, बहुत सारी चीजें, तो आप चेक कर लें, ठीक है। चलो ये सारी चीजें इनको आप फॉलो करें, डेफिनेटली आप अच्छा स्कोर करेंगे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। लास्ट में एक ही बात बोलूंगा कि आप सभी सफल हो। धन्यवाद।